Learning license के लिए अप्लाई होने के बाद आपको ऑनलाइन तरीके से एक एग्ज़ाम देनी होती है, जिसमें पास होने पर आपको learning license मिल जाता है। ऑनलाइन एग्ज़ाम में आपको टोटल पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें से आपको आठ क्वेश्चन सही आंसर करने होते हैं। अगर आप कम से कम आठ सवाल का सही जवाब दे देते हैं तो आपको learning license मिल जाएगा, आप टेस्ट पास कर लेंगे। इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं कि आपको टेस्ट पास करने के लिए किस तरह एग्ज़ाम देना है, कौन-कौन से आपको सवाल पूछे जा सकते हैं, किस तरह के आपको सवाल पूछे जाएंगे। तो वीडियो लास्ट तक ज़रूर से देखिएगा और हम लास्ट में ये भी बात करेंगे कि टेस्ट पास करने के बाद आपको कैसे learning license पाना है। मैंने learning license के लिए ऑनलाइन कैसे अप्लाई कर सकते हैं उसके ऊपर भी वीडियो बना रखा है, जिसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जब आपको learning license के लिए टेस्ट देना है तो कुछ इस तरह आपको स्टेप्स फॉलो करने हैं। सबसे पहले आपको परिवहन की इस साइट पर चले आना है, आपको इसके लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इस साइट पे आने के बाद आप नीचे स्लाइड कर लेंगे और यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ड्राइवर learner licence, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है और आपके पास कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर से आपको अपने स्टेट को सिलेक्ट कर लेना है। स्टेट को सिलेक्ट करने के बाद कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर से आपको learner licence इसके ऊपर टैप कर लेना है और यहाँ पर नीचे आपको काफ़ी सारे ऑप्शन शो कर दिए जाएंगे। तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा ऑनलाइन एलएल टेस्ट, तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आपको आपका एप्लीकेशन नंबर डाल देना है, यहाँ पर आपको आपका डेट ऑफ बर्थ डाल देना है और यहाँ पर आपको पासवर्ड डाल देना है। ये तीनों आपको ऐड करके आपको लॉगिन कर लेना है, तो आपकी एग्जाम ओपन हो जाएगी। आपको पासवर्ड सेंड किया जाए, उसके बाद जिस डेट पर आपको एग्जाम देनी है उस डेट पर आपको इस तरह से एग्जाम देनी है, इस तरह आपको लॉगिन कर लेना है। अब हम बात करते हैं कि एग्जाम में आपको किस तरह के सवाल पूछे जाते हैं और आपको किस तरह इसके आंसर देने हैं। तो उसके लिए आपको बैक आ जाना है और यहाँ पर वापस से आपको learner licence इसके नीचे आपको चले आना है और यहाँ पर नीचे मॉक टेस्ट फॉर एलएल यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है और आपके पास कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आप अपना पूरा नाम एंटर कर देंगे, यहाँ पर आप डेट ऑफ बर्थ एंटर कर देंगे, यहाँ पर से आप अपनी लैंग्वेज सिलेक्ट करके यहाँ पर से आप स्टेट सिलेक्ट कर लेंगे और लास्ट में यहाँ पर साइन इन कर लेंगे। तो मैंने अपनी डिटेल्स एंटर कर दी है। दोस्तों, यहाँ पर आपके पास कोई भी एप्लीकेशन नंबर या फिर पासवर्ड नहीं मांगेगा, तो आप कभी भी यहाँ पर से प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो सबसे पहले तो यहाँ पर आपको डिटेल्स ऐड कर देनी है और यहाँ पर आपको साइन इन पर क्लिक कर देना है। तो आप जैसे ही साइन इन करेंगे तो उसके बाद कुछ इस तरह का यूजर इंटरफेस आ जाएगा। दोस्तों, आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर हमें सवाल पूछे जा रहे हैं। तो आप जब टेस्ट देंगे, ऑनलाइन टेस्ट देंगे, उस वक्त भी आपको कुछ इसी तरह सवाल पूछे जाएंगे, कुछ इसी तरह का यूज़र इंटरफेस होगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो हमें यहाँ पर एक सवाल पूछा गया है। सवाल पूछे जाने के बाद यहाँ पर हमें उसके चार आंसर दिए जाएंगे, उसमें से आपको कोई एक आंसर टिक करना होता है। यहाँ पर आपको टाइमिंग दिखाया जाएगा। यहाँ पर आपको एक क्वेश्चन के लिए टोटल तीस सेकेंड दिए जाते हैं। तीस सेकेंड में आपको उस क्वेश्चन का आंसर देना होता है। अगर आप यहाँ पर गलत आंसर दे भी देते हैं या फिर यहाँ पर आप अगर आंसर नहीं देते हैं तो यहाँ पर ये तीस सेकेंड पूरे होने के बाद उस आंसर को सही आपको दिखाया जाएगा कि कौन सा आंसर यहाँ पर सही है। तो आप देख सकते हैं तीन नंबर का जो आंसर था वो यहाँ पर सही था, वो हमें दिखाई दे दिया गया। और आप जैसे ही सही आंसर देते हैं तो यहाँ पर आपका स्कोर जो है वो बढ़ने लगेगा। तो चलिए अब हम सवाल का आंसर देते हैं। सबसे पहले ये क्वेश्चन खत्म हो जाने देते हैं और यहाँ पर एक नया सवाल आ चुका है। यहाँ पर पूछा गया है यदि निकटतम कोई एम्बुलेंस है तो, और उसके बाद हमें दिया गया है आंसर, उसे रास्ता दिया जाना चाहिए यदि आगे की और कोई वाहन न हो, उसे प्रमुखता देने की कोई आवश्यकता नहीं, वाहन चालक को रास्ते के किनारे अपना वाहन चलाकर उसे रास्ता मुक्त कर देने। तो दोस्तों यहाँ पर से आपको आपका कॉमन सेंस यूज करना है और आपको इसका आंसर देना है। जैसे कि यहाँ पर इसका ये आंसर होता है, वाहन चालक को रास्ते के किनारे अपना वाहन रखकर उसे आगे बढ़ने देना है। तो वो आंसर मैंने दे दिया और वो सही था। तो कुछ इसी तरह आपको अपना कॉमन सेंस यूज करके आपको इस सवाल का आंसर देना है। एक और क्वेश्चन आ गया है। तो दोस्तों आपको कुछ ऐसे सिंबल वाले क्वेश्चंस भी पूछे जाएंगे। यहाँ पर पूछा गया यह चिन्ह प्रदर्शित करता है, पीछे से आने वाले वाहन को रुकने का अनुरोध करता है, दाएं मुड़ना चाहते हैं, विपरीत दिशा से आने वाले वाहन का रुकने का अनुरोध करता है। तो दोस्तों यहाँ पर से ये वाला आंसर सही है, दूसरा वाला तो मैं यहाँ पर से इसको टिक कर देता हूँ, दाएं मुड़ना चाहते हैं, तो ये आंसर सही हो चुका है। तो कुछ इस तरह सिंबल वाले भी आपको क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एक और सवाल आ चुका है, यह चिन्ह प्रदर्शित करता है निजी करों के लिए प्रवेश निषेध, टैक्सी का पार्किंग स्थल, पुलिस वाहनों के लिए पार्किंग स्थल, इनमें से कोई नहीं। तो ये आपको देख लेना है और यहाँ पर ये टैक्सी का पार्किंग स्थल सही आंसर है तो मैं इसको आंसर कर देता हूँ। तो ये आंसर भी सही हो चुका है। तो दोस्तों कुछ इस तरह के आपको सवाल पूछे जाते हैं जिसका आपको आंसर करना होता है। एक और सवाल है, कौन सा चिन्ह बताता है कि आगे गहरा उतार ढलान है। तो यहाँ पर से आपको सभी सिंबल देख लेने हैं। तो यहाँ पर से ये वाला लास्ट जो है वो मुझे लगता है, तो यहाँ पर से मैं इसको टिक कर लेता हूँ। यहाँ पर अच्छे से ड्रॉ भी किया गया है तो यहाँ पर मैं इसका तो ये आंसर भी सही है। तो दोस्तों कुछ इस तरह के आपको सवाल पूछे जाते हैं, आपको आपका कॉमन सेंस यूज करना है और उसके आंसर दे देने हैं। कौन सा चिन्ह बताता है कि आगे प्राथमिक उपचार केंद्र है, तो यहाँ पर आपको देख लेना है। तो यहाँ पर मेडिकल का ये सिंबल बना हुआ है तो मैं यहाँ पर से इसको टिक कर देता हूँ। तो ये वाला आंसर भी सही हो चुका है। तो दोस्तों कुछ इसी तरह आपको आपका कॉमन सेंस का यूज करके आंसर देने होते हैं। तो दोस्तों ये तो मॉक टेस्ट है, यहाँ पर आप जिस तरह आंसर दे रहे हैं उसी तरह आपको टेस्ट में भी आंसर देना होता है। यहाँ पर आपको जिस तरह का यूजर इंटरफेस मिल रहा है। जिस तरह के आपको क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसी तरह का क्वेश्चन भी टेस्ट में भी पूछे जाएंगे और वहां पर भी कुछ इस तरह का यूजर इंटरफेस होगा और वहां पर भी आपको टाइमिंग दिखाया जाएगा और यहाँ पर आपको स्कोर दिखाया जाएगा। आप देख सकते हैं यहाँ पर मैंने अपना स्कोर चार तक बना लिया है। आपको टोटल पंद्रह क्वेश्चन में से आठ क्वेश्चन के आंसर सही करने होते हैं, उसके बाद आप टेस्ट पास कर लेते हैं। अगर आपको समाप्त करनी है एग्जाम तो यहाँ पर से आप समाप्त कर सकते हैं और अगर आपको आपका जवाब टिक करके उसको दर्ज करवाना है तो यहाँ पर आपको पुष्टि पर क्लिक करना है। जैसे कि यहाँ पर मुझे सवाल पूछा गया है जिसका मुझे ये आंसर सही लगता है तो मैं यहाँ पर टिक कर लेता हूँ और दर्ज करने के लिए बाद में मुझे यहाँ पर पुष्टि पर क्लिक कर देना है और इस तरह आपका जो जवाब है वो दर्ज हो जाएगा। तो दोस्तों टेस्ट में कुछ आपको इस तरह सिंबल के ऊपर से और नियम के ऊपर से सवाल पूछे जाते हैं जिसका आपको सही आंसर देना होता है। पंद्रह सवाल में से आठ जवाब सही देने पर आपका टेस्ट पास हो जाएगा और आपको learning license मिल जाएगा। तो यह हम मॉक टेस्ट दे रहे हैं। मॉक टेस्ट में आपको प्रैक्टिस करते जाने है, यही सवाल आपको टेस्ट में भी पूछे जाएंगे। आपको बने उतनी ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर से प्रैक्टिस करनी है। तो इस मॉक टेस्ट में से आपको सीखते जाना है, आपको आंसर करते जाना है। तो ये थी मॉक टेस्ट। आप चाहे उतनी बार मॉक टेस्ट अटेंड कर सकते हैं, लेकिन आपको टेस्ट में सिर्फ पंद्रह ही आंसर अटेंड करने हैं, उसमें से आठ क्वेश्चन के आपको सही आंसर देने हैं कम से कम, और उसके बाद आप टेस्ट पास कर लेंगे और आपको लाइसेंस मिल जाएगा। लेकिन अगर आप आठ क्वेश्चन के भी सही आंसर नहीं कर पाते हैं तो आप टेस्ट फेल हो जाएंगे और आपको दूसरी बार अप्लाई करना होगा। तो दोस्तों अगर आप learning license की एग्जाम पास कर लेते हैं तो आपको learning license मिल जाएगा। टेस्ट पास करने के बाद आपको कैसे learning license प्रिंट करना है वो अब हम बात करते हैं। तो उसके लिए आपको नीचे स्लाइड कर लेना है और यहाँ पर आपको ड्राइवर ऑब्लिक learner licence इसके नीचे यहाँ पर मोर पर क्लिक कर देना है और यहाँ पर आपको कुछ इस तरह का यूजर इंटरफेस मिल जाएगा। तो आपको वापस से यहाँ पर learner licence पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर नीचे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा प्रिंट learner licence, तो यहाँ पर आपको टैप कर देना है और यहाँ पर आपको प्रोसीड पर टैप कर देना है। तो यहाँ पर से आप learner licence को प्रिंट कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो एप्लीकेशन नंबर के ऊपर से प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको आपका एप्लीकेशन नंबर डालना है और यहाँ पर आपका आपको डेट ऑफ बर्थ डाल देना है और यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। और अगर आप चाहे तो लाइसेंस नंबर के ऊपर से भी प्रिंट कर सकते हैं। यहाँ पर आपको चले आना है और यहाँ पर आपको आपका लाइसेंस नंबर ऐड करके यहाँ पर सबमिट पर क्लिक कर देना है। तो आपका जो लाइसेंस है वो डाउनलोड हो जाएगा आपके कंप्यूटर में या फिर आपके मोबाइल में और आप उसका प्रिंट निकलवा सकते हैं और आप उसकी हार्ड कॉपी भी बनवा सकते हैं। learning license में आपको जो डेट बताई गई है उसके छः महीने के अंदर आपको आपके रेगुलर लाइसेंस के लिए अप्लाई करना होता है। तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक जरूर से कीजिएगा और चैनल पर नहीं है तो चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिएगा। और अगर आपको कुछ कन्फ्यूजन है तो आप मुझे WhatsApp पे मैसेज कर सकते हैं। मैंने learning license के ऊपर और भी वीडियोस बना रखे हैं जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक बाय बाय।